जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम शनिवार के दिन किया जाने वाले ऐसे उपाय बता रहे हैं जिनको करने से जीवन में चल रही सभी प्रकार के कष्ट दूर होंगे और शीघ्र ही आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई भी परेशानी चल रही है, चाहे संतान प्राप्ति से या धन प्राप्ति में, यानी नौकरी, व्यापार में या पारिवारिक जीवन में, अगर आपकी परेशानी चल रही है तो शनिवार के दिन उपाय अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शनिवार के दिन देखिए पीपल की पूजा करने से शनिदेव से जुड़े सभी कष्टों से व्यक्ति को मुक्ति मिलती है। शनिदेव ने खुद ही कहा है कि जो व्यक्ति पीपल की पूजा करेगा, पीपल को स्पर्श करेगा, उसके सारे मनोरथ सिद्ध होंगे, उसे कभी भी शनि से जुड़े कष्ट नहीं झेलने पड़ेंगे। और शनिवार का दिन आप सभी जानते हैं कि शनिदेव को समर्पित है। शनिदेव को न्याय का देवता कहा जाता है। वे व्यक्ति को उसके कर्मों के अनुसार फल देते हैं। यदि शनि किसी से प्रसन्न हो तो उस व्यक्ति को जीवन में किसी भी तरह की कमी नहीं रहती। वहीं यदि शनिदेव किसी से नाराज हो जाए तो उसे देखिए शारीरिक, आर्थिक और मानसिक तीनों तरह से प्रताड़ित करते हैं और ऐसे व्यक्ति को जीवन में तमाम कष्ट झेलने पड़ते हैं। लेकिन अगर ऐसे कष्ट के समय में व्यक्ति पीपल के वृक्ष की पूजा करे तो उसके जीवन से शनि से जुड़ी पीड़ा समाप्त हो जाती है। ब्रह्म पुराण में देखिए शनिदेव ने स्वयं ही कहा है कि शनिवार के दिन जो व्यक्ति पीपल की पूजा करेगा, पीपल को स्पर्श करेगा, उसके सारे मनोरथ मैं उसके सिद्ध करूंगा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम पीपल से जुड़े हुए ऐसे दो उपाय बताने वाले हैं जिनके करने से कभी भी आपके घर में धन की कमी नहीं होगी, आपके जीवन में चल रही परेशानियां दूर होंगी और शीघ्र ही आपको संतान सुख की प्राप्ति होगी। दोस्तों, पीपल में त्रिदेवों का वास माना गया है और शनिवार के दिन श्रीहरि भगवान के साथ माता लक्ष्मी का वास माना जाता है और शनिदेव पीपल की पूजा करने से बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होते हैं। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, अगर आपके जीवन में धन से संबंधित परेशानी चल रही है, आपके व्यापार में, नौकरी में किसी भी तरह से अगर रुकावट आ रही है, धन का आगमन नहीं हो पा रहा, आपके घर में धन टिकता ही नहीं है, जितना कमाते हैं उससे ज़्यादा अगर खर्च हो जाता है, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, शनिवार के दिन आपको एक पीपल का पत्ता लेकर आना है, उस पत्ते पर आपको इत्र लगाना है और इस पत्ते को अपने पर्स में रख लें और हर महीने इस पत्ते को आपको बदल लेना है। ऐसा करने से कभी भी आपके जीवन में देखिए धन की कमी नहीं होगी, क्योंकि शनिवार के दिन मतलब पीपल पर माता लक्ष्मी का वास माना जाता है और माता लक्ष्मी इत्र से बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होती हैं। इस उपाय को आप कुछ समय तक करके देखिए, कुछ महीनों तक करके देखिए, देखना आपको बहुत ही शीघ्र इसका मतलब फायदा दिखना प्रारंभ हो जाएगा। ऐसा करने से देखना आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास होगा।
दूसरा उपाय है दोस्तों, आप किसी भी मनोकामना के लिए कर सकते हैं। कोई भी विशेष मनोकामना है, चाहे संतान की है या पुत्र की है या फिर किसी भी तरह की आपकी कोई भी इच्छा है जो अभी तक पूरी नहीं हो पा रही, तो इस उपाय को आपको जरूर करना है। शनिवार के दिन देखिए आपको ऐसे पीपल के वृक्ष के पास जाना है जो बहुत ही पुराना हो, यानी जितना पुराना पीपल का वृक्ष हो उसके पास जाए। शनिवार के दिन देखिए आपको एक पुराने पीपल के पेड़ के नीचे जाना है। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की परेशानी आ रही है, कोख बंधी हुई है या संतान की आपको प्राप्ति हो ही नहीं रही है, तो आप इस उपाय को जरूर करें। और अपने साथ देखिए एक लाल पेन लेकर जाएं, एक छोटा सा लाल कपड़ा लेकर जाना है और एक कलावा ले जाना है। साथ में आपको एक आटे का बना दीपक ले जाना है। घी का दीपक हो तो बहुत ही अच्छा है, अगर घी नहीं है तो आप तिल का तेल या सरसों के तेल का भी दीपक जला सकते हैं। दोस्तों आपको ये सभी वस्तु लेकर पीपल के वृक्ष के पास जाना है और वहां पर पीपल के पेड़ के नीचे आपको वो घी का दीपक जलाना है और खड़े होकर आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। और इसके बाद देखिए पीपल के किसी भी पत्ते पर आपको उस लाल पेन से अपनी मनोकामना लिख देनी है और सात बार आपको कलावा लपेटना है अपनी इच्छा बोलते हुए। और साथ ही आपको अपने हाथ की कलाई में भी देखिए आपको मतलब कलावा लपेटना है और आपको पीपल की जड़ के पास से थोड़ी सी मिट्टी उस लाल कपड़े में बांध लेनी है। दोस्तों वहां पर अपनी इच्छा अवश्य बोले और उस मिट्टी को लाल कपड़े में बांध कर आपको अपने घर ले आना है। आप अपने घर के मंदिर में, तिजोरी में रख सकते हैं। आपके घर के में जितने भी जैसे वास्तु दोष हैं या किसी भी तरह का नज़र दोष है आपके ऊपर है, किसी भी तरह का टोना टोटका अगर हो रखा है जिसके कारण आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो वो अवश्य ही दूर हो जाएगी। दोस्तों इस उपाय को वैसे तो आपको एक ही बार करना है, लेकिन अगर आपको इसमें फायदा ना दिखे तो आप तीन शनिवार तो अवश्य करें। देखना आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा, आपके जीवन में चल रही परेशानियां दूर होंगी और शीघ्र ही आपको संतान सुख की प्राप्ति होगी। इस उपाय को आप किसी भी मनोकामना के लिए कर सकते हैं, लेकिन जिन दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही वो इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।